साल के अंत में टीम इंडिया को ऐस्ट्रेलिया का दौरा करना है जहां भारतियो टीम को कंगारूँ के साथ चार टेस्ट, पांच वन डे और तीन टीट्मेंटी मैचों की सीरीज खेलनी है इस महत्वपूंट सीरीज के मदे नजर साथ आफरिका के पूर्फ दिगज क्रिकेटर एबी डिविलियाज ने बड़ी भविश्यवानी की है उनका मानना है कि विदेशों में लगातार हार के बाद भी ऑस्ट्रेलिया दोरे पर भारत के पास जीत दर्च करने का बहुत अच् मिली लेकिन पहला टेस्ट मैच किसी के पाले में जा सकता था जिससे सिरीज का रुख बदल जाता भारत अब उस्ट्रेलिया का दौरा करेगा मुझे लगता है कि अगर टीम इडिया अपने तेज गेंदबाजों को फिट रखने में सफल रही तो उसके पास जीत दर्च करन अच्छा प्रदर्शन करेंगे क्योंकि वहां गेंद स्विंग नहीं होगी हां गेंदबाजों को उच्छाल मिलेगा लेकिन भारतिय बल्लेवाज उसका सामना करने में पूरी तरह सक्षम है बेरहाल टीम इंडिया का उस्ट्रेलिया दोरा 21 नवंबर से पहले T20 से शुरू होगा जो जाकर 18 जनवरी को आखरी वंडे मैच पर खत्म होगा